Hello and welcome back साथियों, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का विषय मैं आपके लिए रसायन शास्त्र का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूं, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत आईएमपी है और इन क्वेश्चनों को आपको पढ़ना है और आपको पेपर के लिए जो आपका पेपर आ रहा है कल, उसके लिए तैयार कर कर लेकर जाना है। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और इसी प्रकार के रोचक और केमिस्ट्री के वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप वो देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर। यहाँ पर आपके निर्देश दिए गए हैं, आपके एग्जाम में आपको निर्देश पढ़ने हैं, कौन से प्रश्न किस प्रकार से कहाँ से कितने अंक के आने वाले हैं। अब यहाँ पर सात वैकल्पिक प्रश्न दिए गए हैं, वो वैकल्पिक प्रश्नों के उत्तर मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ या बता रहा हूँ। अच्छा, इस वीडियो के अंत तक आप बने रहें क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इस पेपर का संपूर्ण सॉल्यूशन प्रोवाइड करने वाला हूँ। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य करें, अंत तक बने रहें ताकि हर एक प्रश्न के उत्तर आपको मिल, मिल सकें। तो पहला वाला देखते हैं, सिलिकॉन कार्बाइड एस आई सी निम्न प्रकार का क्रिस्टलीय ठोस होता है। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर पहला वाला सही रहेगा, सहसंयोजी की क्रिस्टल। वहाँ कारक जिसमें प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निर्भर करता है, तो वहाँ अभिक्रिया की सांद्रता पर निर्भर करता है। इसका चौथा वाला ऑप्शन सही रहेगा। अब अगला देखते हैं तीसरा वाला, हार्डी सुलझे का नियम संबंधित है। तो हार्डी सुलझे का नियम किससे संबंधित है? तो स्कंदन से संबंधित है। इसका ऑप्शन नंबर दूसरा सही रहेगा। साधारणतः साधारण ताप पर अमोनिया कौन सी अवस्था में होती है? तो अमोनिया गैसीय अवस्था में होती है साधारण ताप पर। फिर आगे बढ़ते हैं, पांचवा वाला पढ़ते हैं, पीपीएम का पूरा नाम क्या है? तो पीपीएम का पूरा नाम है पॉली मेथिल मेथ मेथएटिक्लेट, ए वाला ऑप्शन इसका सही रहेगा। पीवीसी का पीवीसी एक का एकलक है, तो ये विनाइल क्लोराइड का एकलक है, इसका ऑप्शन नंबर दूसरा वाला सही रहेगा। छठा वाला देखते हैं, सातवां वाला। अब छठा कवर करने के बाद वेरेनॉल स्केनिकल का उदाहरण क्या है? तो इसका प्रशांतक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, दूसरा वाला ऑप्शन सही रहेगा। ये आपके इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दिए हैं। अब हम इसके दूसरे वाले क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं, संपूर्ण ऑब्जेक्टिव और संपूर्ण क्वेश्चन को। तो दूसरे वाले प्रश्न में हमारे रिक्त स्थान है, तो रिक्त स्थान में पहला वाला रिक्त स्थान कहा गया अंतः केंद्रीय घनी जालक में परमाणु की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पर परमाणु की संख्या दो होती है। दूसरा वाला देखते हैं, झाग प्लवन विधि खालिस्तान अयस्क के सांद्रण से प्रयुक्त होती है। तो ये सल्फाइड अयस्क जो होता है उससे झाग प्लवन विधि उपयुक्त होती है, तो इसका आ जाएगा सल्फाइड।
तीसरा वाला देखते हैं, SO2 द्वारा विरंजक खालिस्तान क्रिया द्वारा होता है, तो SO2 द्वारा विरंजन अपचयन क्रिया द्वारा होता है, तो इसका आंसर रहेगा अपचयन। फिर चौथा वाला देखते हैं, फार्मेल्डिहाइड पर अमोनिया की क्रिया से बनने वाले यौगिक का नाम बताइए। तो चौथा वाला हेक्सा मेथिल टेट्रा एमिन, तो इसका आंसर मैं आपको यहाँ पर भी बता देता हूँ और नीचे जब मैं स्क्रॉल करूँगा वीडियो तो उनमें भी मैं लिख के भी आपको इस वीडियो के अंत तक आप बने रहें ताकि इनके सभी के आंसर आपको लिखित में भी प्राप्त हो सके, आप और सारे के सारे क्वेश्चन याद कर ले। तो hexa methylene amine, hexa methylene amine, tetra amine. अब हम पांचवा देखते हैं, एमाइड से अमोनिया बनाने की अभिक्रिया है, तो वाष्पीकरण जो होता है वो एमाइड से अमोनिया बनाने की अभिक्रिया होती है, तो इसका आंसर रहेगा वाष्पीकरण। छठा वाला, ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से खालिस्तान अणु प्राप्त होते हैं, तो छठे का आपका आंसर रहेगा 38 एटीपी जब प्राप्त होते हैं उनसे 38 एटीपी ये ग्लूकोज से बनते हैं। ये हमारा छठा वाला हो गया। सातवां देखते हैं, खालिस्तान प्रति अम्ल का उदाहरण है, तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड MgOH भी लिख सकते हैं, तो इसका आंसर रहेगा आप लिख सकते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। फिर तीसरे वाले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं, तो जोड़ी जोड़ी को हम कवर करवाने वाले हैं आपको। तो पहले जोड़ी है सी ए एफ टू, तो इसका आयनिक यौगिक आंसर सही रहेगा, तो यहाँ ऑप्शन नंबर हमारा पांचवा वाला इसका सही रहेगा आयनिक यौगिक। स्वर्ण संख्या, स्वर्ण संख्या स्कंदन शक्ति को दर्शाते हैं स्वर्ण संख्या से। मेलेकाइट, तो मेलेकाइट का आपका रहेगा सूत्र इसका C U S C U C O three C U O H two. Chlorine, तो क्लोरीन का आपका सूत्र रहेगा तीक्ष्ण हरी पीली रंग की गैस, इसका उत्तर रहेगा तीक्ष्ण हरी पीली रंग की गैस। प्रोटीन, प्रोटीन का ई वाला ऑप्शन, तो यहाँ पर हम देखते हैं प्रोटीन, तो प्रोटीन में हमारा अल्फा अमीनो अम्ल का बहुलक, ये प्रोटीन का। और इनके उत्तर यदि यहाँ पर आपको कंफ्यूजन है तो मैं नीचे की तरफ इनकी जोड़ियाँ बनी बनाए आपको देकर बता दूंगा। फिर ई वाला प्रोटीन का ये, फिर इसके बाद ई वाले का प्रोटीन का हमने एमिनो लगा दिया। फिर इसके बाद प्राकृतिक बहुलक, तो प्राकृतिक बहुलक का आएगा सेल्यूलोज, एस्प्रिन, तो एस्प्रिन का आ जाएगा एसिटिलिक सैलिसिलिक अम्ल, तो एसिटिलिक सैलिसिलिक अम्ल हमारा नवा ऑप्शन है। अब जोड़ी के बाद हम देखते हैं एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर। एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर हम देखते हैं ध्रुवी आणविक ठोस का उदाहरण दीजिए, तो एक उदाहरण आप देख सकते हैं, तो इसका एच सी एल एक उदाहरण है, चाहे तो आप एस ओ टू भी इसका उदाहरण दे सकते हैं। दूसरा वाला क्वांटम दक्षता का सूत्र क्या है, तो क्वांटम दक्षता का सूत्र है दिए गए समय अंतराल में अभिक्रिया करने वाले अणु की संख्या बटा उसी समय में अवशोषित क्वांटम की संख्या। फिर तीसरा वाला देखते हैं, फोटोग्राफी में टोनिंग के लिए किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? तो तीसरे वाले में इसका आंशिक क्लोराइड का उपयोग किया जाता है। चौथा वाला, पी ब्लॉक के तत्व का सामान्य सूत्र क्या है? तो पी ब्लॉक के तत्व का N S two N P six, ये हमारा पी ब्लॉक का सूत्र। पोटेशियम, अगला वाला है कार्बोक्सिलिक अम्ल की संरचना सूत्र, तो इसका पोटेशियम हेक्सा क्लोराइड जो आईपीएसी नाम में जो हम देखते हैं, पांचवें वाले का के फोर एफ ई, तो इसका सूत्र में हम बोल सकते हैं इसको पोटेशियम के मतलब पोटेशियम, पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेड इसका नाम है पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेड। फिर कार्बोक्सिलिक अम्ल का संरचना सूत्र है, तो कार्बोक्सिलिक अम्ल यानी कि सीधा सीधा हम देखा जाए तो यहाँ पर संरचना सूत्र बेंजीन बना दो और बेंजीन के ऊपर OH लगा दो, है ना, तो ये कार्बोक्सिलिक अम्ल बन जाएगा। यानी कि ऐसा ये बेंजीन बनाया और बेंजीन के ऊपर हमने ये रिंग बना दिया, बेंजीन के ऊपर हमने OH लगा दिया, ये हमारा कार्बोक्सिलिक अम्ल का। फिर अगला देखते हैं मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया के प्रमुख उत्पादक क्या बनता है, तो एल्किन आइसोसाइनाइड। अब हम यहाँ पर कुछ दो अंक के प्रश्न पाँच से लगाकर आपके प्रश्न नंबर बारह तक जो दो अंक के प्रश्न दिए हैं, पांचवें प्रश्न से बारह तक, उनके भी उत्तर मैं आपको अभी बताने वाला हूं। वीडियो के अंत तक बने रहें। यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक अवश्य कर दें। तेरहवा वाला से स्टार्ट हो जाते हैं आपके तीन अंक के प्रश्न, और ये आपकी केमिस्ट्री की वर्ष 2022 की परीक्षा के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न पत्र है। अब यहाँ से चार अंक के प्रश्न की बात करते हैं, तो जो प्रश्न नंबर सत्रहवां है, सत्रहवें से चार अंक के हमारे प्रश्न स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो अभिक्रियाएं होने वाली है, कोलरास का नियम, संक्रमण, अंतः संक्रमण, ये सारे के सारे प्रश्न आपको मैं आंसर शीट के माध्यम से मैं अभी आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ पूरा का पूरा संपूर्ण सेट पेपर को, और किस प्रकार से इनको लिखना है एग्जाम में वो भी मैं आपको लिखे हुए भी बताने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहें और देखें इन प्रश्नों के उत्तर। यहाँ पर ध्यान से देखें सारे के सारे प्रश्न में अब यहाँ पर आपको पूरे के पूरे प्रश्न के आंसर सहित लेकर आया हूँ, पूरे के पूरे सेट पेपर। वहाँ पर मैंने ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न आपको समझा दिए हैं और रिक्त स्थान के आंसर भी पूरे के पूरे हमने यहाँ पर दूसरे वाले प्रश्न में लिखे हुए हैं, ये आप देख सकते हैं, इनको नोट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर थर्ड वाले की बात करते हैं तो जोड़ी जोड़ी का मिलाना आप कर सकते हैं और मैंने जोड़ी वहाँ पर समझा भी दी है, और एक वाक्य या एक शब्द में उत्तर भी आपको यहाँ पर बता दिया है मैंने कि किस प्रकार से इसका संरचना सूत्र ये होता है। अब रही बात दो अंक के प्रश्न की, तो दो अंक के प्रश्न मैंने बोला था आपको, मैंने और वाला इस सेट पेपर में आपको दोनों तरीके से प्रश्न मैंने करके बताए हैं, और वाला अथवा वाला भी है इसमें। और जो तो पांचवा प्रश्न आपका दो अंक का है, इसमें धनात्मक एवं ऋणात्मक विचलन, आदर्श अनादर्श कोई दो उदाहरण देने, तो एथेनॉल, साइक्लो और ये एसीटोन, ये हमने उदाहरण दे दिए इनके। फिर इनके धनात्मक ऋणात्मक विचलन वाले आदर्श विलयन के कोई दो उदाहरण दीजिए, तो ये भी लिखा हुआ है। छठा वाला प्रश्न भी दो अंक का है, तो हमें यहाँ पर इसने तीन पॉइंट दिए गए हैं, तो हम इसके केवल दो पॉइंट लिखेंगे और दो पॉइंट ही याद करेंगे। द्रव स्नेही कोलाइडी और द्रव विरोधी कोलाइडी, तो द्रव यहाँ विलायक में घोलने पर आसानी से विलयित हो जाता है और यहाँ कोलाइडी विलयन में विशेष विधियों का उपयोग किया जाता है। इसकी श्यानता परिक्षेप माध्यम में विलायक से हमेशा अधिक होती है और इसकी श्यानता माध्यम के समान होती है। फिर इसके अंतर की बात करते हैं तो भौतिक अधिशोषण और रासायनिक अधिशोषण में अंतर, तो इसमें भी दो अंक, यहाँ उत्क्रमणीय अभिक्रिया है, यहाँ अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। यहाँ भौतिक अवशोषण से कम ताप पर होती है और यहाँ उच्च ताप पर होती है। सातवें वाले प्रश्न का उत्तर संपूर्ण हमने सॉल्यूशन के साथ प्रोवाइड कर दिया, तो इसे पढ़ने के बजाय, क्योंकि पढ़ने में हमारा वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा, इसलिए आप फटाफट इन प्रश्नों के उत्तर देख लें। चाहे तो आप इनकी, इनके स्क्रीनशॉट ले लें या पूरे वीडियो के अंत तक आप बने रहें, तो ताकि आपको सारे के सारे प्रश्न के दो अंक के हैं तो दो अंक के प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा, चार अंक के हैं तो चार अंक का प्रश्न का उत्तर। तो यहाँ नौवां, दसवां, दसवें क्वेश्चन भी आपके दो अंक के हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन भी आपका दो अंक का है, इसकी अभिक्रिया भी दी हुई है। और यहाँ पर हमारा बारहवां क्वेश्चन, तो बारहवें क्वेश्चन में भी दो अंक के प्रश्न हैं और इनकी औषधियों के नाम भी दिए गए हैं और औषधियों के उदाहरण भी। फिर यहाँ पीड़ाहारी एवं सल्फा औषधि, ये भी आपके दो अंक में पूछा जाएगा। अब तेरहवें प्रश्न की बात करते हैं, यहाँ से तीन अंक का हो गया। यहाँ पर आपके जो उन्नयन, हिमांक का क्वथनांक का उन्नयन है, उनके अनुसार हमारा प्रश्न का जो सवाल दिया है उसको सोल्व करना है। फार्मूला यहाँ पर लिखा और फार्मूले में मान पुट करके आपको पूरा का पूरा सवाल, ताकि सॉल्यूशन के साथ उनका उत्तर भी मैंने आपको दे दिया है। अब देखते हैं उसी प्रश्न का और वाला, यहाँ पर भी सवाल ही दिया है, आप देखें। फिर यहाँ पर तीन अंक का एक प्रश्न दिया है चौदहवां, तो चौदहवें प्रश्न में अणुसंख्यकता को आणविकता भी बोलते हैं और अभिक्रिया की कोटि, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि आपके तीन अंक में पूछने की इसकी प्रबल संभावना है। वैसे ये पेपर ही मैंने आपके लिए तैयार किया है और मेहनत के साथ, तो वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो को देखते रहें। अभिक्रिया की दर, तो दर स्थिरांक में अंतर, ये आपका प्रश्न का अथवा, मैंने इस वीडियो में आपको प्रश्न के साथ अथवा वाला भी करवाया है। ये भी पंद्रहवां प्रश्न भी आपका तीन अंक का है। यहाँ पर प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक एल्कोहल के विभेदन की विक्टर मेयर परीक्षण को आपको सिद्ध करना है। यह अभिक्रिया लाल हरा रंग देती है। ये पूरा का पूरा अभिक्रिया हमने विक्टर मेयर परीक्षण की करके बताई है। इसके अथवा में हमारी विधि दी है पिक्रिक अम्ल, एनिलिक और पी बेंजोइक क्विनोन की। तो यहाँ पर देखें आप ध्यान से, सोलहवां प्रश्न भी आपका तीन अंक का दिया है, तीन अंक में दो अभिक्रिया दी हुई है। तो यहाँ पर इसमें महत्वपूर्ण क्या होता है, महत्वपूर्ण इसमें होता है जो अभिक्रियाएं होती है उनके समीकरण को लिखना अति आवश्यक होता है। फिर यहाँ पर उसी प्रश्न का अथवा वाला प्रश्न जिसके सारे के सारे आंसर आपको प्रोवाइड करके यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। सत्रहवां प्रश्न, सत्रहवें प्रश्न से हमारे चार अंक के स्टार्ट हो जाते हैं। तो हुंसडीकर, बूटज, फिटिंग, रिमर-टीमैन, ये अभिक्रिया आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अठारहवें प्रश्न में विशिष्ट चालकता, ये आपके पाँच अंक के प्रश्न, यहाँ पर इनके सारे के सारे उत्तर, एसआई मात्रक सब हमने आपको लिख के बता दिया। फिर कोलराउश का नियम, कोलराउश के नियम के अनुप्रयोग, ये आपके बड़े वाले प्रश्न हैं जो कि निबंधात्मक प्रश्न में पूछे जाते हैं पाँच पाँच अंक के। तो ये पाँच अंक, संक्रमण तत्व की परिभाषा और अंतःसंक्रमण तत्व के बारे में आपको बताना। लेंथेनाइड एक्टिनाइड में अंतर भी आपसे पूछ सकता है। तो मैंने इसमें संपूर्ण सेट पेपर को आपको बताया है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हम आपको अब लिखना कैसा है एग्जाम में उस प्रकार से भी लिख के भी मैं आपको बता रहा हूँ, वो भी आप देखें ध्यान से इस वीडियो पर।
अब ध्यान से समझें कि आपकी एग्ज़ाम में किस प्रकार से आप अच्छे अंक या अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। तो आपकी जैसे कॉपियाँ होती है, कॉपियों में आपको प्रश्न के अंक डालने हैं कि प्रश्न क्रमांक पहला या प्रश्न क्रमांक दूसरा। जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप या वैकल्पिक प्रश्न है आपके, तो उन वैकल्पिक प्रश्न को कैसे लिखना है। तो यहाँ प्रश्न नंबर डाला, प्रश्न नंबर डालने के बाद हम यहाँ पर जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न, प्रश्न नंबर एक का उत्तर, तो यहाँ पर जैसे हमने उत्तर लिखा तो प्रश्न लिखने की आवश्यकता नहीं है जैसे आपकी कॉपी में, ताकि आपको कितने अंक प्राप्त हो सके। पूर्णांक आपका सत्तर का है, सत्तर अंक आपको आप आ सकते हैं यदि आप इस प्रकार से आपकी कॉपी में सुंदर और साथ स्वच्छ राइटिंग से आप लिखते हैं तो। प्रश्न नंबर दो के उत्तर, तो ये प्रश्न नंबर दो के उत्तर हमने लिख दिए। प्रश्न नंबर तीन, ज़्यादा से ज़्यादा आपको काटा-पीटी से बचना है, यदि हो भी जाती है तो उसको इस प्रकार से ओवर राइटिंग नहीं करनी, केवल उसको थोड़ा सा क्रॉस करने के बाद आपको छोड़ देना है। जैसे हल्का सा क्रॉस किया हमने और छोड़ देना है। तो ये आंसर आपके जोड़ियों का मिलान हमने कर दिया है यहाँ पर, इस प्रकार से आपको जोड़ी लिखनी है। फिर एक वाक्य एक शब्द उत्तर में पूरा का पूरा प्रश्न लिखने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पर प्रश्न आप लिख दें ताकि आपको अच्छे अंक और अच्छे मार्क्स दिलाने के लिए हम प्रयासरत रहें और इसी प्रकार से हम आपको वीडियो बनाते रहेंगे, आप वीडियो को लाभ लेते रहें। तो यहाँ पर मैंने इस मैंने बोला आपसे कि प्रश्न पत्र में आपको पेपर में और वाला हल नहीं करना है, पर मैंने इस पेपर के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया है कि इसमें और वाले भी प्रश्न आप याद कर लें ताकि आपकी एग्जाम में आए तो आप इसको आराम से लिख दें। तो ये आप पाँचवें का और वाला, फिर इसी प्रकार छठे का, फिर छठे का अंतर है, छठे का अंतर का और वाला, फिर सातवां देखते हैं तो सातवें का और वाला, फिर आठवां देखते हैं तो ये आठवां लिख लिया हमने, फिर नवा, नवे का और वाला। इसी प्रकार से आपको कॉपी में जैसे मैंने आपको लिखा है, यदि प्रश्न आपका समाप्त जैसे पेज है, आपका एक पेज समाप्त हो गया और प्रश्न जैसे यहाँ पर प्रश्न अधूरा रहता है, यदि पूरा खत्म हो गया तो उस पेज पर हमें पीटीओ लिखना है और यदि आपका प्रश्न अधूरा रह गया तो उस पर कंटिन्यू आपको लिखना है। तो ये हमारे बारहवें, दसवां प्रश्न, ग्यारहवां, बारहवां, फिर ये तेरहवें, तेरहवें का आंसर, ये सब दो दो अंक के प्रश्न हैं। साफ और स्वच्छ राइटिंग में बिना और राइटिंग किए, बिना काटा पीटी किए ये सारे के सारे प्रश्न आपको लिखने हैं। तो एग्जाम पेपर की तैयारी इस प्रकार से करनी है, है ना। ये विक्टर मेयर परीक्षण है आपका, विक्टर मेयर परीक्षण को आपको बाकायदा टेबल बनानी है, टेबल के माध्यम से लिखना है। फिर सोलहवां प्रश्न, सोलह प्रश्न की अभिक्रिया है वो हमने लिख दी है। फिर सत्रहवां प्रश्न, सत्रहवें प्रश्न में वुर्ट्ज़ अभिक्रिया है उसके अथवा वाली वो भी लिख दी हमने। तो यहाँ पर आपके पेपर को मैंने तैयार किया, संपूर्ण पेपर आपको समझाया तो और आपने हमें अप, अपना अमूल्य समय दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो का अंत है। आप सभी को केमिस्ट्री के पेपर के लिए बेस्ट ऑफ लक। इसी प्रकार से आपको तैयारी करनी है और अच्छे मार्क्स सत्तर में से सत्तर लाने के लिए हम आपको बहुत बहुत बधाई देते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। इसी प्रकार से मैं बोर्ड एग्जाम पेपर के आपके पेपरों को डालता रहूँगा और तैयारी आपकी करवाता रहूँगा। जय हिंद साथियों, अगले वीडियो में जल्द मिलते हैं हम आपको। Tata, bye bye.